हाय फ्रेंड्स, मैं आपका भाई Pawan Nath yogi एक बार फिर से force Cruiser आई है। इसका सस्पेंशन का काम किया था, वो तो वीडियो नहीं बनाया मैंने। इसका rear hub greasing कर रहे हैं, डबल बेरिंग आते हैं इसमें। rear hub कैसे ग्रीश होता है ये बताएंगे। सबसे पहले अपन सबसे पहले हमको टायर खोलना पड़ता है। और टायर खोलते ही ये दो स्क्रू आते हैं, ये पेचकस से खुल जाएंगे दोनों स्क्रू। ये स्क्रू थे, पेचकस से खोल लिए। उसके बाद ड्रम बाहर निकाल लिया। और ड्रम बाहर निकालने के बाद में क्या होता है आगे बताएंगे आपको हम। ड्रम खोलने के बाद में ये कैप यहाँ पे लगी हुई होती है दस एम एम के बोल्टों के साथ। इस कैप को हमने खोल लिया। कैप खोलने के बाद में देखिए यहाँ पे ऑयल आया हुआ है। ये ऑयल नहीं आना चाहिए, इसकी ये सील कटी हुई है इसलिए इसमें ऑयल आ गया है, ठीक है। और ये इसका एक्सल है, इस एक्सल पे एक लॉक लगता है, ये वाला लॉक यहाँ पे लगा हुआ होता है। ये हमने खोल लिया, स्प्लास से हमने ये लॉक निकाल लिया। इसके बाद में हम इसके लेदर उतारेंगे। इसका व्हील सिलेंडर देखने के लिए इधर इधर ये बढ़िया वर्किंग कर रहा है, व्हील सिलेंडर सही है। ये लेदर उतारने के यहाँ से पेचकस से ये रिपट निकाल ली, उसके बाद में ये भी निकाल ली। ये लेदर स्प्रिंग वगैरह निकाल के, ये एडजस्टर निकाल के इसको बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद में आगे स्टेप बताएंगे क्या होगा। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हो फ्रेंड्स। ब्रेक शू हमने निकाल लिए हैं लेदर। अब ये देखिए आठ नंबर एलंकी के बोल्ट है, छः बोल्ट आएंगे ये आगे आठ नंबर एलंकी। और ये पीछे देखिए सोलह एम एम के बोल्ट है, सोलह नंबर का पाना लगा के आठ नंबर से खोल लेंगे। अपन को ये ब्रेक की पाइप भी खोलना पड़ेगा। ये आठ एम एम की एलंकी है, ये बोल्ट में डल गई इधर, ये इधर से ये भाई खोल रहा है, ठीक है। ये आठ बोल्ट है, आठों के आठों ऐसे ही खुलेंगे। दिक्कत बहुत रहती है, कई बार एलंकी स्लिप हो जाती है तो राम का नाम अल्लाह का नाम सबका आ जाता है। ये सारे बोल्ट खुल गए हैं, अब ये बाहर निकल जाएगा। ये देखिए ये है इसका एक्सल। ऑयल देखिए सील कट चुकी है एक्सल।
सील कोनी सगे।
ये देखिए ये इसका चकनट है, ठीक है। ये चकनट पाना मिले तो ठीक है, नहीं अपना देसी जुगाड़ छीनी और हथौड़ी, ठीक है। चीजल भी बोल सकते हैं इंग्लिश में, लेकिन देसी है तो देसी भाषा बोलेंगे, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे लॉक किया होता है, इनको लॉक हटा देना है, इधर मार के एक इधर मार के। लॉक हटाने के बाद चीज़ल से ये खुल जाएगा।
ठीक है फ्रेंड्स, ये खोलने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगा। पाना हो तो इसको, ये एक्सल है, अब इस साइड से ऐसे उल्टा लगा के पाने से खोल लेंगे, लेकिन हम इसे छीनी से खोलेंगे तो इधर इधर करके जुगाड़ जच जाएगा। छीनी छीनी ले रहे। जैसे ये हो रहा है उसी टाइप से इस वाली भी लॉक हटा लेंगे, लॉक हटा के इसे खोल लेंगे। ये इसका चकनट खुल गया, ठीक है। और ये इसकी कैप, ऑयल इसके ऊपर सील चलती है, वो सील लीक हो गई, उसके कारण इसमें ऑयल आ गया। अब इसको दो बैरिंग आते हैं, बाहर निकाल लेंगे। ये टाइट है, इससे क्या होगा, चूड़ी इसकी ख़राब नहीं होगी। ये देखिए निकल गया। एक बेरिंग ये रहा, एक इसके अंदर है बेरिंग, दोनों बेरिंग बढ़िया एकदम सफाई करके लगाएंगे। ये सारा सौदा क्लीन करके ले लिया हमने। ये देखिए कितना डस्ट लगा हुआ था, एकदम चमका दिया। ठीक है, बेरिंग में ग्रीस भर लेंगे, एडजस्टर वगैरह, लॉक वगैरह, चकनट वगैरह सब एकदम बढ़िया क्लीन कर लिया है। ये इधर डम है, लेदर भी क्लीन कर लिए हैं। अब बढ़िया फिटिंग करके आगे बताएंगे आपको। ऑयल किस सील से आया था वो सील नहीं डालेंगे। चक्के में कभी भी ऑयल नहीं आना चाहिए, ग्रीस से चलना चाहिए ये। ये बात ध्यान रखने की है। और साफ़ सफाई तो आपको दिख रही है, काम इसी से अच्छा बैठता है। कितना डस्ट लगा हुआ था इस पर, बढ़िया ग्रीस भर दिया। अब बेरिंग में भी ग्रीस भर दिया। बेरिंग से पहले स्लीव इंस्टॉल कर दिया, ग्रीस भर के ये चकना टाइट कर दिया। ये लॉक करना बहुत ज़रूरी होता है, ये लॉक नहीं करेंगे तो ये चकनट घूम के खुल सकता है। ये इधर से लॉक कर दिया, ये इधर से भी लॉक हो जाएगा, दोनों साइड से एकदम बढ़िया लॉक करके लेना है।
ये वाली कॉलर अपन को देख लेनी है, कटी होगी तो ये चेंज करना है, ये कटी हुई नहीं है। हम बस सील डालेंगे। अभी नई सील हमने लाए हैं, इंस्टॉल करेंगे नई सील। ये सील अंदर की सील है, ये एक्सल वाला वो हब आता है उसमें ये इंस्टॉल कर देंगे। ये ऑयल इसमें से आया था, ठीक है, जो पीछे का ट्रांसमिशन होता है उसमें से ऑयल इसमें आना लग जाता है। ये सील नहीं इंस्टॉल कर देंगे, फिर ऑयल का कोई जुगाड़ नहीं रहेगा। ये नया सील हमने लगा दिया, धीरे धीरे चारों तरफ ठोक के लगा देना है। अभी मोबाइल है मेरे हाथ में, मैं अब इंस्टॉल करूँगा, बाद में आपको वीडियो दिखाऊंगा। ये हमने एकदम जेन्युइन सील इंस्टॉल कर दिया है। ये देखिए यहाँ पे थोड़ी सी कॉलर है, इससे आगे तक रहनी चाहिए। अब इसमें हब फिट कर देंगे। ये, ये नट आते हैं, ये अलग-अलग आते हैं, ये मिला के करना होगा इंस्टॉल। इसके होल और इसके होल, इसके होल, दोनों के होल बराबर रहेंगे तभी ये डलेगा। अब इंस्टॉल करेंगे हम इसे। सील, ये वाली सील इस पे चलेगी, इस पे। अभी हमने जो सील इंस्टॉल की है वो ये छः के छः एल एन की बोल्ट कस दिए। अब ये एक्सल है, एक्सल हब से पहले इंस्टॉल करना पड़ता है। ये देखिए इसके ये झीरी कटी हुई है यहाँ पे, यहाँ पे ये लॉक लगेगा। ये अभी भैया लगाएंगे लॉक। ये लॉक लग गई। अब ये देखिए ये ज़्यादा अंदर नहीं जाएगा, ये इसकी कैप लगा देंगे। और कैप लगाने के बाद में ये देखिए यहाँ से व्हील सिलेंडर की निम्पल खोली थी और 10 एम एम की पाइप खोली थी, वो भी इंस्टॉल कर देंगे। अब ये ब्रेक शू लेदर लगा देंगे। ये भी देखिए एकदम डस्ट, कितना डस्ट था, सब एकदम बढ़िया क्लीन करके लगा रहे हैं। ये सेटिंग चढ़ा दी है क्योंकि इसका ये ड्रम कटा हुआ है थोड़ी, तो सेटिंग ज़्यादा चढ़ेगी। अब ठीक है, अभी ये होल, दो होल एक यहाँ पे हो गया और दूसरा वाला यहाँ पे हो गया। ये ड्रम के ये छोटे होल है, इनसे मिला के डालना है। ठीक है फ्रेंड्स, ये हब लगा दिया हमने। अब ये स्क्रू कस देंगे, एक स्क्रू यहाँ पे लगा दिया, दूसरा वाला यहाँ पे लगा दिया। इससे क्या होता है कि ड्रम बाहर नहीं आता, सेटिंग बढ़िया रहती है एकदम।
ये भैया अभी इसको बढ़िया टाइट कर देंगे। अब इसके टाइट टूट लगा के एकदम बढ़िया। ड्रम डालते टाइम लेदर के थोड़ा थोड़ा टच रहना चाहिए ड्रम, उससे क्या होता है कि ब्रेक अच्छे होते हैं। पेडल भी ब्रेक का ऊंचा रहेगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करना फ्रेंड। धन्यवाद फ्रेंड्स।